नमस्कार मित्रों जय हो मारक्ष्मी जी दोस्तों स्वागत त्याव शुरही का आपके अपने यूटियोब चैनल में एक बर फिल से एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 14 अपरेल शुक्रवार आपके राशी के महाराशी फल की बारे में कि 14 अपरेल शुक्रवार के दिन आपके लिए कैसी रहेंगी इस दिन कैसी इस्तथियों का नर्मान होगा कौन सा कार्याब के लिए भाग इशारी होंगी किन शित्रों में लाब होगा इस समय ग्रहों के इस्तथी कैसी रहेंगी क्या क्या योग बनेंगी और आपकी लवलाइब कैसी रहेंगी आपका स्वास्त क्या रहेंगा और साथी साथ बात करेंगे आपका शुबरंग और शुब अंक क्या रहेंगा लेकिन उश्य पहली आज के ग्रह गोचर और पंचांग के बारे में जाम लेती हैं दोस्तों आज दिनांग 14 अपरें 2023 दिन सुक्रवार मालक्षमी जी का पावन दिन है तिधी के अगर बात करें तो क्रश्न पक्ष की नौमे दिधी 11 बच कर 13 मिनट तक रहेगा वही नक्षत्र की अगर बात करें तो उत्रा शाढ़ा नक्षत्र का नर्मान हो रहा है आज का अविजिप महुत का समय दोपहर 12 बच कर एक मिनट से 12 बच कर बावन मिनट तक रहेगा आज का राहुकाल अर्धात माने जाने बारे दिन का असुब शमय शुबह के 10 बच कर 53 मिनट से 12 बच कर 57 मिनट तक रहेगा ध्यान दिजियेगा मित्रों इस राहुकाल के समयावधी में कोई भी महतपुण कार्यों की शुरवात एकदम भूल से भी ना करे नहीं तो कार्यों में विग्न बाधा आएगा ही अब बात करते हैं सुरी और चंद्रमा की शुर्य में राशी में ही गोचर कर रहे हैं और चंद्रमा मकर राशी में शंचार करेगा पूरे दिन राथ आईए अब बात करती हैं आपका देनिक राशी फल और यहाँ प्रेडिक्शन आपके चंदर राशी पर आधारी थे वरिश्चिक राशी बालों आने वाले अगरे 24 गंटे के अंदर आपका भाग ये उदे होने वाला है जी हाँ क्योंकि दोस्तों अगरे 24 गंटे के अंदर आपको तीन बड़ी काम्यावी मिलेगी और ये काम्यावी आपके तरक्की के द्वार खोल सकती हैं एक प्रकार्ट से यूं कहें तो आपके बंद किसमत का ताला ही खुल जाएगा जी हाँ क्योंकि आचानक होगा आपकी जिन्दगी में बड़ा बदलाओ जी हाँ दोस्तों जिन्दगी ये माइने नहीं रखता है कि आपने अपने जिन्दगी को कितना जिया बलकि माइने सिर्फ ये रखता है कि आपने अपने जिन्दगी में कितना खुश रहे जी हाँ आने वाले अगले 24 गंटे के अंदर आपको मौका मिलेगा बड़ा हाथ मारने का जी हाँ लेकिन दोस्तों ये आपकी परिक्षा की घड़ी भी हो शकती है ध्यान रखियेगा आने वाले अगले 24 गंटे कोई भी गलत काम कोई भी अनेथिकल काम मत करना नहीं तो भाग्य के देवता भगवान सनी देवजी आप से नराज हो शकती है जी हाँ देखे रोस्तों भगवान सनी देवजी शाप साफ कहती है जो भगवान के सामरे जुखता है वो सब को अच्छा लगता है लेकिन जो सब के सामने जुखता है वही हमें अच्छा लगता है इसलिए दोस्तों कभी भी अपने अंदर घमंड मत करना एहंकार मत करना क्योंकि दोस्तों एहंकारी व्यक्तियों शे घमंडी इंसानों शे भगबान सनी देब जी दूर रहती हैं जी हाँ और ऐसे इंसानों को भगबान सनी देब जी कुछ भी देना पशंद नहीं करती हैं ना रोजी रोजगार ना धन संपती और ना ही कोई अन्य चीज जी हाँ आने वाले अगले 24 घंटी धन संपती के मामले में लाव होगा रुका हुआ धन मिल सकता है खुजा हुआ रोपिया पैसा मिल सकता है और जिनजातकों का कोई भी कही पर पैशा अटका हुआ है तो वो पैशा अगले 24 घंटे के अंदर इस रासी के जातकों कुमल सकता है जी हाँ शेयर मार्केट में लोटी शट्टी में धन निवेश करने वालों के लिए शमय थोड़ा सा उतार चड़ाव भरा रहेगा अगर आप रिश्क लेकर आगे बढ़ेंगे तो आपको लाव हो शकता है लेकिन सोच समझ करके निवेश करिएगा ये आपके लिए बहतर होंगी क्योंकि दोस्तों निवेश करने वालों के लिए आज का दिन उतना अनुकुल नहीं है देखे दोस्तों आप पिसले कुछ दिनों शी काफी बवस्तित दिन्चर्या बिता रही हैं अब सारी चीज़ों को बवस्तित करने का समय आचुका है जी हादोस्तों आज आपको तुलुनात्मक रूपशी थोड़ी राहत मिलेगी लेकिन दोस्तों आपको इस समय का उपयोग अपनी सब चीज़ों को बवस्तित करने में लगाना चाहिए नहीं तो सब कुछ और अधिक उलसता जाएगा और आप इस्तिती के नियंतरण से बाहर होने के कारण और भी अधिक परिशान होंगी जी हादोस्तों अपने आपको फिटनेस कारिकरम की आदत डालने के लिए काफी समय दे पिसले कई महिनोंशी आपके दमाग में यहाँ बात जो है आई है कि आपको अपने स्वास्ते को ठीक करना है लेकिन आपको यहाँ समझ नहीं आया है कि ऐसा आप कैसे कर बाएंगे अब आपके इसके बारे में सक्रिय हो गए हैं और आप सही समय पर अपने स्वासे को ठीक ही कर लेंगे जी हादोस्तों वही दोस्तों आपके लिजो समय होंगे यह समय आपकी किस्मत आपके साथ है जी हाँ दोस्तों आप अपने समस्या को सुल्धा लेने की कुशलता से सब को अचरज में डाल देंगी जी हाँ दोस्तों आज आपके सामने कोई भी समस्या आएगा आप उनका बड़े ही आसानी से समाधान खुल लेंगी क्योंकि दोस्तों आज आप बहुत ही जोश से भरे रहेंगे जी हाँ, शैकर्मी आप से प्रभावित होंगी आपका आत्मिस्वाश देखने के लायक होगा और शब को एक नया काम मिलेगा जी हरोस्तों, खुश रहें और अपनों के साथ खुशियां बाटने का प्रयास करें ये आपके लिए बहतर होगी आज कोई दोस्त आज आपसे मिलने आ सकता है दिन कुल मिलाकर मज़ेदार रहेगा जी हरोस्तों, आप अपनी शर्वतम सहत में हैं और अब समय नए लक्ष तै करने और खुद को अधिक शक्त कारिकरम की अनुशार ढालने के लिए बिलकुल उप्यूग थें जी हरोस्तों, एथलीटों और शारिक परिस्रों में से जुड़े अन्य लोगों को आज विसे सफलता मिलनी दाए है जी हरोस्तों, नव विवाहित, शक्रिय और खुसी महसूस करेंगे और आपकी मानसिक सेहत भी काफी अच्छी रहेगी आप अपने आज पास के लोगों को भी अपने जोश और आशावादी दृष्टी से काफी प्रभावी करेंगे जी हरोस्तों, इससे शब को भी अपने स्वास्ती के प्रती, जागरुक होने की प्रेरना मिलेगी देखिये दोस्तों, आज ग्रोगों की इस्तती आपकी लव-लाइफ के लिए बिलकुल उप्यूग्ध है जी हरोस्तों, अपने दोस्त के साथ बाहर जाकर मजे करना ना भोलें आप जहां भी कहीं सोच सकते हैं, ऐसी किसी जगह पर आप के लिए डेटिंग और संबन बनाने का मौका मिल सकता है जी हम दोस्तों इसलिए दोस्तों आपको अब शभी से मिलने जुलने की जरूरत है ये समय पिसले सब्बन को भी आगे बढ़ाने के लिए सही समय है जिसके बारे में आपके दिमाग में काफी संदेह थे वो सारी संदेह आज आपके मीट जाएंगी जी हाँ दोस्तों आज आपको अपने कारीसेल पर शावध्वहनी बरतनी अती आवश्यक है क्योंकि दोस्तों आज आज आपको कोई ध््धुखा दे शकता है जिस पर आप आंख बुंध कर भरुशा करती हैं वही लोग आज आपको ध्धुखा दे सकता है इसलिए दोस्तों आज आपको अपने कारिक्षित में बहुत ही जादा शावधा नहेने की जरूरत है आप ये भूल रहे हैं कि आज के आधुनिक कार्यालों में कुछ भी जो है छुपा हुआ नहीं है इसलिए दोस्तों आपको इस्तियों के मताबिक खुद को ढालना पड़ सकता है आज आपको विवेक की जरूरत है जी हाँ आज आप जितना अपनी बुद्धी विवेक से काम लेंगे उतना आपके लिए बहतर होंगी जी हाँ दोस्तों आज आपको आलसी करने से बचना होगा आज आपको विवेक की जरूरत है और अगर आप उशे अंदेखा करते हैं तो आपको अपने केरियर के शंदर में किम्मत सुखाने पड़ सकती है इसलिए दोस्तों शोकना रहने की अभी बहुत ही ज़्यादा जरूरत है जी हाँ दोस्तों शावधान रहें सतरक रहें ये आपके लिए बहतर होंगी धन्यवाद दिन आपका शुब हो मंगल मैं हो अब बात करते ही शुब रंग और शुब अंग की तो आज आपका शुब रंग है पीला कलर और शुब अंग आपका है पांस और दोस्तों भाग्य साथ निभाएगा आपका तक्रीबन 85 प्रतिशत दोस्तों जादे जादे वीडियो को एक लाइक जरूर दोस्तों